जय श्री कृष्णा, श्री राधे राधे। नए साल की आप सभी को बहुत बहुत बधाइयाँ। नए साल की सभी लोग तैयारी कर रहे हैं, मैं भी कर रही हूँ। नए साल की शुरुआत मैं मीठे के साथ करती हूँ। तो मैं आज बनाने वाली हूँ तिल्ली के लड्डू। अब देखते हैं कैसे बनते हैं। आप लोग को ढेर सारी बधाइयाँ नए साल की। और आप लोग भी अपने नए साल की शुरुआत मीठे से ही करिएगा तो आपकी ज़िंदगी में, आपके परिवार में मिठास खुली रहेगी। चलिए अब स्टार्ट करते हैं लड्डू बनाना।
यहाँ मैंने ले ली एक थाली। अब इस थाली में मैं ये तिल्ली का जो पैकेट है, ये एक किलो की तिल्ली का पैकेट है, पर मैं थोड़ा सा ही बना रही हूँ अभी। तो मैंने ये कैंची से इसे कट कर लिया है। अब इसमें मैंने थाली में निकाल लिया है। चेक करूँगी कि तिल्ली साफ़ है या नहीं। तो फ़िलहाल तो मैंने अंदाज से ही ले ली है तिल्ली और मैंने खोल के फैला के देखी है कि साफ़ है कि नहीं। ये बिल्कुल साफ़ है और बहुत ही अच्छी तिल्ली है, एकदम सफ़ेद है। इसमें कोई कचरा नहीं है, डस्ट भी नहीं है, इसीलिए मैं इसे ऐसे ही यूज़ करूँगी। देखिए एकदम साफ़ है। तो अब यहाँ मैंने गैस पे कढ़ाई रख दी है और गैस पे रखने के बाद गैस ऑन कर ली थी। उसके बाद डाली मैंने तिल्ली और तिल्ली को सेकना चालू कर दिया। तिल्ली सेकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है और इसीलिए इसको मैं बार बार चेक कर रही थी ताकि ये जल नहीं जाए। अगर जल जाती है तो फिर वो पूरे लड्डू कड़वे लगते हैं, उनमें कड़ा स्वाद आ जाता है, इसलिए ध्यान देना पड़ता है क्योंकि बहुत जल्दी सिकाती है। तो यहाँ पे धीमी आंच पे मैं तिल्ली को सेकती जा रही हूँ और क्योंकि Chinu की ये फ़र्स्ट तिल्ली के लड्डू हैं, क्योंकि अभी ये एक साल का हुआ नहीं है तो मैं चाहती हूँ कि ये खा के देखे कि कैसे बने हैं लड्डू, ये खा पाएगा या इसे पसंद आएँगे कि नहीं, ऐसे मेरे मन में बहुत सारे सवाल थे। तो इसलिए भी मैं जल्दी बना रही हूँ तिल्ली के लड्डू, नहीं तो सकरात पे ही बनते आमतौर पर। तो इसीलिए यहाँ पे तिल्ली सिका रही है हल्की हल्की। ये जब तक तिल्ली सीख रही है तो मैंने सोचा जब तक मैं गुड़ निकाल लेती हूँ तो मैंने एक गुड़ का डब्बा ले आई। अब इसमें गुड़ रखा है तो मैंने गुड़ निकाला। गुड़ भी मैंने अंदाज से ही निकाला क्योंकि जब हम किसी चीज़ को बनाने लगते हैं ना तो हमें मैनेजमेंट की ज़रूरत नहीं पड़ती है, अंदाज से ही काम चलता है और मेरा अधिकतर अंदाज से ही काम चलता है और खाना बिगड़ता नहीं है, अच्छा ही बनता है, इसलिए अंदाज से ही, क्योंकि थोड़े से तो बनाने थे उसमें बिगड़ने का चांस ही नहीं था। ज़्यादा हम जब कुछ बनाते हैं तब रहता है कि बिगड़ सकते हैं, पर थोड़े से ही लड्डू बनाने थे मुझे तो मैंने अंदाज से ही गुड़ निकाल लिया, थोड़ा एक्स्ट्रा निकाल लिया था, जितना लगेगा उतने ही मैं उसे मेल्ट करूँगी, मिलाऊँगी। तो यहाँ पर मेरी तिल्ली भी सिका गई थी, थोड़ी सी कमी लगी मुझे तो मैंने बोला थोड़े से और उसको सेक, सिक जाने देते हैं, क्योंकि ये धीमी आंच पे सिक रहे हैं ना, इसलिए टाइम लग रहा है। तो फिर से ये तिल्ली सिका रही है जब तक दो तीन मिनट और मुझे लगे इसको सेकने में और वो अलग ही मोटी मोटी हो गई थी, फूल गई थी तिल्ली और चिटकने की आवाज़ भी आ रही थी। तो तिल्ली यहाँ पर सिका गई है मेरी कंप्लीट। तो मैंने तिल्ली को निकाल लिया थाली में ता, ताकि वो ठंडी हो सके। जब तक वो ठंडी होगी, जो मैंने गुड़ रखा था उसे छोटे छोटे हिस्सों में कट कर लिया। गुड़ बहुत ही अच्छा था, खाने में टेस्ट भी अच्छा है उसका। तो गुड़ हमारे हेल्थ के लिए भी अच्छा रहता है, इसलिए गुड़ की से बनी चीज़ें ज़्यादा मैं Chinu को खिलाती हूँ क्योंकि ठंड है। गुड़ ठंडी में बहुत ही अच्छा फ़ायदा करता है, सर्दी नहीं होने देता है, इम्यूनिटी भी बढ़ाता है, खून बढ़ाता है। डॉक्टर्स भी कहते हैं कि अपने डेली रूटीन के खा, काम में, खाने पीने में आप थोड़ा बहुत गुड़ का हिस्सा ज़रूर लीजिए। तो इसीलिए मैं गुड़ गुड़ के आइटम ज़्यादा बनाती हूँ मीठे में। गुड़ मेल्ट हो रहा है जब तक तिल्ली भी ठंडी हो गई थी तो मैंने सोचा इसे दरदरा पीस लेती हूँ। सेगी तिल्ली इसलिए यूज़ नहीं कर रही हूँ क्योंकि Chinu के दांत नहीं आए हैं अभी तो उसे खाने में शायद दिक्कत हो, इसीलिए मैंने दरदरी यहाँ पर तिल्ली पीस ली है ताकि तिल्ली दिखे भी, क्योंकि मेरे बड़े बड़े बेटे को तिल्ली दिखनी चाहिए, तब उसे पता चलता है कि हाँ ये तिल्ली के लड्डू है। तो मैंने तिल्ली दरदरी पीस के उसके बाद रख दी थी। यहाँ पर मेरा गुड़ भी मेल्ट हो चुका है अच्छी तरीके से तो मैंने उसमें डाला एक चम्मच घी। घी डालने से ये होता है कि जो हमारे लड्डू हैं वो सॉफ्ट बनते हैं, वो उतने टाइट नहीं होते हैं, नहीं तो बहुत कड़क हो जाते हैं तिल्ली के लड्डू। <laughs> इसलिए हमने उसमें डाल दिया थोड़ा सा घी। घी डालने के बाद फिर मैंने यहाँ पर डाली है अपनी पिसी हुई तिल्ली और इनको मिक्स करना चालू कर दिया। मिक्स होने के बाद ये कड़क होने लगते हैं, इसलिए जल्दी से मैंने वो लड्डू बनाना स्टार्ट किया। गरम गरम तिल्ली में ही लड्डू बनते हैं, नहीं तो वो गोल नहीं होते हैं, सूखने लगते हैं जल्दी से। तो सबसे पहले मैंने लड्डू गोपाल के लिए लड्डू निकाल दिए, क्योंकि कुछ भी चीज़ मैं बनाती हूँ तो सबसे पहले लड्डू गोपाल के लिए भोग ज़रूर निकालती हूँ और गाय के लिए भी निकालती हूँ। तो ये हमने लड्डू गोपाल का भोग अलग रख दिया है और गौ माता को खिलाने के लिए भी मैंने अलग से रख दिया है। पकवान कुछ भी बने, चाहे वो रोटी सब्जी हो या कुछ मीठा हो, कुछ भी मैं बनाती हूँ तो सबसे पहले गाय के, गौ माता के नाम का निकाल के रख देती हूँ। उसके बाद मैंने इतने सारे लड्डू बना लिए थे। फिर बनाने के बाद मैंने सबसे पहले भोग लगा दिया हमारे प्यारे छोटे से लड्डू गोपाल को। उनको भोग लगाने के बाद ही मैं करूँगी, क्योंकि खा, खाने को किसी को भी दूँगी, क्योंकि लड्डू को ये पहले हैं, पहले लड्डू हैं तिल्ली के ठंड के। तो सबसे पहले मैं लड्डू गोपाल को भोग लगाने के बाद अब मैं Chinu को खिलाने जा रही हूँ। यहाँ Chinu को खिलाने के लिए ले गई तो वो बहुत खुश हुआ क्योंकि ये उसके लिए नई चीज़ थी। पहले तो उसने हल्का सा टेस्ट किया, जब उसे अच्छा लगा मीठा मीठा तो उसने खाना चालू कर दिया। ये देखिए उसने मेरे हाथ से ही ले लिया और मज़े करने लगा। आप सभी भी एंजॉय।